नमस्कार दोस्तों, इंडिया स्ट्राइक्स चानल पर आपका स्वागत है तो जैसे कि हमने आपको बताया था कि यूस यह आरफ के जो लोग मिलकर भारत के किलाफ पॉंस्टेंटली नेरेटिवस बनाते हैं और constantly negative reports निकालते हैं उनको expose करते हुए एक series हम लोग लेकर आएंगे तो उसी series में हमने पहला वीडियो कल शेयर किया था तो यह आप लोगों ने देखा हो उसमें हम लोगों ने US-CIRF क्या है उसका जो background है उसके बारे में बात की थी अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद जाकर जरूर देखे ताकि आप समझ पाएं कि कैसे कैसे लोग इस particular sense सामें बैठे हैं जो कि अपने आपको independent organization क्याएं इसी series में यह दूसरा वीडियो है और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एरिक यूलेंड की जो की वाइस चैर्मिन है हाल में USCIRF USCIRF यानि की United States Commission on International Religious Freedom पूरी दुनिया में अलग-अलग कंट्रीज में धार्मिक्स वतंतरता का स्थर कैसा है इसके उपर यह लोग रिपोर्स निकालते हैं महाँ पर जाकर वहाँ पर जो manipulated news है उनको सड़ी करके जो news उनहीं के agents के द्वारा दिये जाते हैं अलग-अलग newspaper में चाहे वो Washington Post में हो या फिर New York Times में हो या फिर ऐसे किसी भी Indian newspaper में भी तो उसी के basis पर वह लोग reports निकालते हैं और इंडिया को, पाकिस्तान को, चाहे ना को और अलग-अलग countries में जो धार में एक स्वतंद रहता है उसके ओपर ये लोग US government को suggest करते हैं कि उन countries को कैसी category में टालना ज़ें तो ये हैं US-CIRF जिसके बारे में हमने थोड़े बहुत detail में पिछली वीडियो में बात की थी बात करेंगे इस वीडियो में एडिक्यूलेंड की शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी जो भी संस्ता हैं उनके बारे में एक्स्पोजेंज हम लोग 1188 करके ले के आए तो बने रहे हैं हमारे साथ सब्सक्राइब करके बेल ऐगन दबाना ना बुले और यहाँ पर QR कोड दिया हुआ है तो financial support करना भी ना बुले ताकि इस प्रकार की खबरे हम लोग constantly लाते रहे हमारे दो efforts हैं उसको उस प्रकार से भी appreciate करें ना बुले तो आई यह शुरू करते हैं तो US-CIRF के Exposes की series second video में हम लोग बात करने वाले हैं उसके जो vice chairman है Eric Euland उसके बाद अब यह Eric Euland कौन है उसकी थोड़ी बहुत history जानते हैं तो हम यह समझ पाएंगे कि exactly Eric Euland कौन है किस तरह की ideology रखते हैं और किस तरह के logo के से connected अब यह Eric Euland एक independent international religious freedom watchdog है कुत्ता है जो देखता है पूरी दुनिया में उन कुत्तों की जमात है उसमें से एक कुत्ता है जिसको reappoint किया गया था और Republican Senate Minority Leader Mitch McConnell जी हाँ इसको reappoint किया गया था ताकि यह अपनी services Eric Euland अपनी services as Vice Chairman US CIRF जो की एक independence असक्रा है उसमें दे सके by Republican Senate Minority Leader Mitch McConnell तो वो मई 2026 तक Eric Euland अपनी services देगा Eric Euland एक graduate है in history from University of San Francisco और वो हाल में US CIRF के Vice Chairman के तोर पर काम कर रहा है लेकिन सिर्फ वो इसी पत पर नहीं है apart from this he is also a visiting fellow at Heritage Foundation which is a think tank in USA जो कई सारे अलगलग topics के उपर discussion करते हैं और उसमें विकास करके उन्हों का target होता है China very frequently जिस तरह से US CIRF पारत के खिलाफ reports निकलता है उसी तरह से यह जो particular heritage foundation जो की US का think tank है वे लोग anti-China propaganda चलाते हैं वे लोग anti-China narratives बनाते हैं और उसको public में push करते हैं और government को suggest करते हैं through that correct, incorrect you know how it goes उस प्रकार के data से वे लोग government को suggest करते हैं US State Department को suggest करते हैं कि China के साथ किस तरह से deal करनी जो तो इसी प्रकार से यह जो particular heritage foundation है it works majorly against China pushes out narrative against China हमारे लिए यह एक positive चीज है और यह जो Vice President Eric Uland है वो वहाँ पर visiting fellow के तौर पर हाल में भी service दे रहा है तो हाल में जो भी anti-China narratives वहाँ से निकलेंगे heritage foundation से जो की US की think tank है that will go through Eric Uland as well तो as a party है हम लोग शाहिद यह सोचें कि यह एक positive चीज है यह व्यक्ति ऐसा है कि भारत के favor में हो सकता है या भारत के लिए उसको जादा प्रेना नहीं होगी तो hold your horses क्यूंकि आगे कुछ information ऐसी है जो यह दान हो बटलेंगे Along with Heritage Foundation and along with US CIRF he is also a public advisor in Peravan Health Institute in US जो की health services से related वो भी research है उनमें invest करते हैं और उसके उपर work करते हैं तो उसमें भी वो अपनी service दे रहा है और साथ ही में एक advisory board है Center for Constitutional Liberty at Benedictine College वहाँ पर अभी यह जो particular Benedictine College है उसका भी background काफी ही interesting है यह Benedictine College sponsor किया जाकता है none other than Christian monks and sister तो उनकी ideology भी किस प्रकार की रहती है वो भी आप समझ पाएंगे और उसकी advisory board पर कैसे लोगों को भी लोग अपॉइंट करेंगे वो भी हम लोग समझ पाते हैं भारत में usually यह जो temples government control में है उसके चलते हैं उनकी जो bodies हैं उनकी जो boards हैं उन में अलग अलग धर्मों के कुछ लोग भी कुसाय हैं लेकिन इन जब जब ऐसी कोई religious institution या फिर religion के द्वारा किसी faith के द्वारा sponsored institute होती है तो उसमें जो लोग बैठने हैं खास करके top management में और middle level management में वे उसी faith को maximum belong तो उसी के उपर से आप लोग समझ पाएंगे कि यह जो particular advisor board पर इसको स्थान मिला है Eric Euland वो किस mentality किस ideology के चलते मिला हो अब Christian होना Muslim होना, Hindu होना Jewish होना या फिर किसी भी धर्म से बिलॉग करना है या फिर atheist होना there is nothing wrong with that but जब वो जी governments को influence करती हो government agencies को influence करती हो directly और indirectly overtly और covertly तब वो चीज concerning हो जाती है और उनको भी बहुत ही closely observe करना पड़ता है reason being उसके बाद वो जो governments होती है वो उसी प्रकार के steps लेती है जिस प्रकार की ideology इन sponsors के द्वारा और finances के द्वारा push की ज़ाए तो इसी प्रकार से यह जो particular Eric Euland वो ऐसी संसा से जुड़ा हो है जिसकों वो sponsor किया जाता है Christian monks और sisters के द्वारा और apart from that ऐसी संसा से जुड़ा हो है ऐसे think tank से जुड़ा हो है हाल में भी while providing his services at USCIRF at that time ऐसे think tank से जुड़ा हो है जो constantly anti-China narratives push कर अब यह सब जो scenarios है इसमें दारत कहां पर fit बैठता है और बारत के अगेंस में को narratives आते हैं वो कहां पर fit बैठते हैं संभव है कि यहां तद आपको लगा होगा कि यह जो particular संसा है उसमें सभी लोग ऐसे नहीं है hold your horses ऐसी से दरलिया बात करते हैं कुछ इसकी ऐसी activities की कुछ ऐसे news reports को site करते हुए जिसके basis पर आप समझ पाएंगे कि US-CIRF में किस प्रकार के anti-India लोग उनके top management में बैठे हुए स्टीफन स्नैक के बारे में हमने आपको already आगे के वीडियो में बताया कि किस तरह से वो constantly anti-India narrative अलग-अलग मंचो पर जाके push करता है यहां तक की Ilan Umar और अशिदा तलेप के साथ भी कई बार वो मिल चुका है और कई बार stage भी share कर चुका है और anti-India narrative पुश कर चुका है यहां तक तब भी जब नरेंद्र मोधी जी पिछले साल US गये थे, US विजिक पर गये थे और उसको boycott करने के लिए उसके against में जो event हुई थे जिसमें इलान उमार रशिदा तलेप थी उसमें भी वो स्टीफन शनैग जो कि US CIRF के चैर्मेन है वो उपसे थे उसी प्रगार से पिछले साल Eric Uden ने भी एक congressional briefing के दोरान बताया था कि भारत anti-terrorism laws जो है यानि कि UAPA को है Unlawful Activity Prevention Act UAPA जो है उसका दूरूपयोग करता है भारत की सरकार उसका दूरूपयोग कर रही है और ऐसे लोगों को ऐसे religious minority के लोगों को jail में डाल रही है incarcerated कर रही है जो लोग minority के लिए भावाज उठाते है जी है इस Eric Newland का ये statement है इस प्रकार का उसने statement दिया था एक event के तौरान जिस event का नाम है Human Rights Defenders J in India अब ये जो particular event है Hold Your Heartbeat ये organized किया गया था by none other than IAMC Indian American Muslim Council के तौरा ये particular event पिछले साल organized किया गया था जिसमें उन्होंने उमर खालिद के लिए आवाज उठाए थी और उसी के संदर्व में उमर खालिद की favor में Eric Uland ने ये statement दिया था कि भारत की सरकार ने जो उमर खालिद को jail किया थे वो गलत तरह सी किया है और भारत की सरकार ये जो anti-terrorism law है UAPA है उसको misuse कर रही है और minorities को उसी का उप्योग करके दबाए वही उमर खालिद जो की टुकडे टुकडे गैंग से famous हुआ था जो भारत तेरे टुकडे होंगे के नारो से famous हुआ था उसी उमर खालिद को जब jail में डाला गया under UAP because he incited violence तो उसी के लिए Eric Uland ने ये बताया कि खालिद is a staunch defender of religious minorities जी हां एक भारत के टुकडे करने वाला व्यक्ति जिसकी ideology इस प्रकार कि भारत के टुकडे हो जाएं कश्मीर अलग हो जाएं और इस प्रकार की ideology लेकर जो लुब चलते हैं उसको religious minorities का staunch defender बताएं जबकि भारत में जो religious minorities हैं हकीकत हम second largest majority को अगर खटा दें तो उनके अलावा जो भी religious minorities हैं जिसमें जैन भी हैं पार्सीर भी हैं सिख भी हैं और कई सारी ऐसी minorities आ जाते हैं तो उनके लिए ये लोग कुछ भी नहीं गो उनके लिए ये कोई भी आवाज नहीं उठाते उनके लिए ये लोग एक भी कदर उनके भले नहीं उठाते फिर भी ये लोग religious minorities के defender हैं ऐसी religious minorities तो कि भारत second largest majority उनकी संख्या इतनी है कि कई सारे देशों में total population भी उतनी नहीं है तो उनको पहले तो religious minority कैसे का जा सकता है ये भी एक बहुत बड़ा प्रशन है लेकिन खेर अंग्रेजों को ये समझ में नहीं आएगा और खास करके ऐसी जो narratives चलाते है many related narratives false narratives जो चलाते है जिसको push करना है जिसका agenda है anti-Indian उनके लिए उन सब चीजों से कोई भी फरक नहीं परता है reality से, facts से, figure से data से उन लोगों कोई भी फगरत नहीं परता है उन लोगों कुछ reasons सही है जिसको वो लोग cherry pick कर भाए छोटे-छोटे reasons जिसको लेकर वे लोग इस प्रकार के narratives भारत के ख्लाते हैं चला तो इसी प्रकार से US CIRF का जो ये chairman है जिसके लिए आपको लगा होगा कि ये anti-China है शायद ये anti-Bharat नहीं होगा उसने भी इस प्रकार की कतिवित याग की है और उमर खालिद के लिए जो की एक UAPA के act में jail में सड़ रहा है और सड़ना चाहिए भी उसके लिए इस प्रकार का statement उसकी favor में इस प्रकार का statement भी आया है कहां जाकर IAMC में जाकर यानि की Indian American Muslim Council में सब्सक्राइब तो ये है Ericuland का असली चैरा तो भारत के अगेंस में भी बयान देता है और साथ ही में एक बहुत ही important चीज जो हम सभी को समझनी चाहिए जैसे कि हमने आपको शुवात में बताया कि इसको reappoint किया गया था एक Republican Leader के द्वारा और ये पास्ट में Donald Trump के ये भी काम कर चुका है directly as assistant to president for legislative affairs as well as the director of legislative affairs तो ऐसे व्यक्ति जब किसी संस्था के top management में जो की governments में काम कर चुके हैं और उस प्रकार के affiliations रखते हैं तो उन संस्थावों को आप किस प्रकार से independent बुला पाएंगे ये उनके जो independent वाली चबी है या फिर उनका जो एक narrative है जो खुद को independent बताते है उसके उपर ये बहुती बड़ा प्रस्ट चेनल कड़ा करता है और राधर ये इस पस्ट कर देता है that USCIRF is nothing more than a puppet of US State Department जिनको ये लोग सजेस्ट करते हैं कि कौन सी country केस केटेगरी में डालना चाहिए जिस प्रकार से recently उनने सजेस्ट किया है कि भारत को country of particular concern की केटेगरी में डालना चाहिए तो इसी प्रकार से ये जो पूरी संस्ता है USCIRF उसमें अलग-अलग लोगों की हम लोग कुंडलिया निकालेंगे और वो आप लोग के साथ शेयर करेंगे ताकि हम सभी समझ पाए कि कैसे लोग ऐसी organizations में बैठें जो भारत के खिलाफ एज़ेंड़ा चला रहे हैं और अल्टिमेटली जो इनके वहाँ से रिपोर्ट्स निकल कर आए उसके ओपर कितना रिलाए करना चाहिए ये शीरीज चालू रहेगी अभी और भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है जो सिर्फ एंटी भारत ही नहीं बल्की रेडिकल मानसिक्ता वाले भी हैं और साथ ही में ऐसे अफिलियेशन भी रखते हैं जो की रेडिकल और्टिमेशन मानीशन तो ये जो पर्टिकलर सिरीज है एक्स्पोजिंग यूएसी आयरेफ उसके और भी एपिसोड़ आने वाले हैं तो हमारे साथ बने रहे हैं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें आप क्या सोचते हैं इस संसा के बारे में और ऐसी संसा को क्या नाम देना चाहिए ये हमारे साथ फॉमें में साजा करें साथ ही में ऐसे लोगों को जोगी ऐसी संस्ताय चलाते हैं जिनके पास से होकर इस प्रकार के NDE INDIA नेरेटिवस आते हैं बाहर पब्लिक में और US State Department को भी वो शेर किये जाते हैं उनके बारे में आपका क्या कहना है ये भी हमारे साथ परमेंट में ज़रूर साजा करें लागें और वो भी डेटा, इंफरमेशन और फैक्स के बेज़ेंट मिलेगे एगली कबर में तब तक के लिए जाए हिल हर हर मादर झाल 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 झाल